आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं Prashant Raman Ravi, assistant professor Hindi, government PG college Chamba. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पे बातचीत करने वाला हूँ, जिसका नाम है पत्र लेखन। और इस वीडियो के तहत पत्र लेखन से जुड़े हुए जो तमाम महत्वपूर्ण विषय हैं वो हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं, तो इसे बहुत ध्यान से देखें। आज हम जानेंगे कि पत्र लेखन क्या है, पत्र लेखन में किन किन बातों का ध्यान रखें, यानी कि जब हम पत्र लिखें तो कौन कौन सी ऐसी महत्वपूर्ण बातें हैं जिनका ध्यान रखना चाहिए, पत्र के कितने प्रकार होते हैं और विभिन्न प्रकार के पत्र कैसे लिखे जाते हैं, यानी कि सही पत्र लिखने का क्या तरीका है, आज हम इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले आज हम जानेंगे कि पत्र लेखन क्या है। तो साधारण शब्द में अगर आप कहें तो पत्र लेखन एक कला है और एक ऐसा माध्यम है, एक लिखित माध्यम है। पत्र लेखन एक लिखित माध्यम है जिसके द्वारा दो व्यक्तियों के बीच आपसी विचारों का, भावों का बहुत सरल और सहज तरीके से संवाद होता है, यानी कि एक तरह से लिखित संवाद करने का एक सशक्त और सरल माध्यम है पत्र लेखन। सुप्रसिद्ध अंग्रेजी लेखक जेम्स हॉडल का ये कहना है कि जिस प्रकार कुंजियाँ मंजूषाओं के अंतराल को खोल देती हैं, उसी प्रकार पत्र हृदय के विभिन्न पटलों को खोल देते हैं। यानी कि जब हम पत्र लिखते हैं, उसमें अपनी भावनाओं को उड़ेलते हैं, तो हम एक दूसरे के करीब आते हैं, हमारे संबंध और ज़्यादा मजबूत होते हैं। प्राचीन काल में आपने देखा होगा, फिल्मों में भी आपने ये नज़ारे देखे होंगे कि कभी हम कबूतर से चिट्ठियाँ भेज रहे हैं, कबूतर जा जा जा, एक बहुत प्रसिद्ध गीत भी है। तो कुल मिलाकर आप कह सकते हैं कि आज जो स्थान व्हाट्सएप, ईमेल, Facebook और विभिन्न प्रकार के मैसेजिंग ऐप ने ले लिया है, जिससे हम अपनी भावनाओं को एक दूसरे तक पहुंचाते हैं और बातचीत करते हैं, वो किसी दौर में चिट्ठियाँ करती थीं। चिट्ठियों के माध्यम से, यानी कि पत्रों के माध्यम से लोग अपनी भावनाओं को एक दूसरे तक पहुंचाते थे और अपनी बात कहते थे। इस प्रकार संक्षेप में अगर पत्र लेखन का परिचय देना हो तो हम ये कह सकते हैं कि पत्र लेखन एक उपयोगी या ज़रूरी कला है। पत्र लिखने की परंपरा प्राचीन काल से चली आ रही है और पत्र अपने मन की भावना को वाणी देने का एक उत्तम साधन या उत्तम जरिया है, जिसकी बात मैं कर रहा था कि एक ऐसा माध्यम है जिसके माध्यम से हम, जिसके द्वारा हम लिखित रूप में संवाद करते हैं। और साथ ही साथ कहा कि जीवन में सफल होने के लिए प्रभावी पत्र लेखन क्षमता होनी चाहिए। ये बात सच है कि जब हमारी लेखन क्षमता, पत्र लेखन की क्षमता प्रभावी होगी तो हम मजबूत तरीके से अपनी बात रख सकेंगे और साथ ही साथ हम अपने संबंधों में भी मजबूती ला सकेंगे। आइए अब हम जानते हैं कि आखिरकार पत्र लिखते समय किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे पहली बात कि पत्र की भाषा पत्र पाने वाले के मानसिक स्तर के अनुरूप होनी चाहिए, यानी कि जिसे हम पत्र लिख रहे हैं उसके मेंटल लेवल, उसका मानसिक स्तर क्या है, वह कोई अधिकारी है, वह कोई बच्चा है, वह कोई मित्र है, कौन है, उसके मानसिक स्तर के हिसाब से हमारी भाषा होनी चाहिए। पत्र में सरल और छोटे वाक्य का प्रयोग किया जाना चाहिए। जितने सरल वाक्य और छोटे-छोटे वाक्य आप लिखेंगे, पत्र उतना ही अच्छा होगा और साधारण होगा। पत्र में अनावश्यक विस्तार से बचना चाहिए, यानी कि सीधी बात, नो बकवास। जितनी बातें जरूरी है उतनी ही बातें लिखें, आवश्यक बातें लिखें, अनावश्यक ढंग से चीज़ों को बहुत फैलाएं नहीं, विस्तार न दें। पत्र की भाषा सरल और रोचक होनी चाहिए। पत्र लेखन में शिष्टता बनाए रखनी चाहिए, यानी कि विनम्रता होनी चाहिए। पत्र की आपकी जो भाषा हो उससे ये लगे कि आप बहुत विनम्रतापूर्वक प्रेम से अपनी बात रख रहे हैं। पत्रों में आत्मीयता होनी चाहिए, यानी कि पत्र लिखते समय आपकी भाषा में लगाव झलकना चाहिए, एक शिष्टता नजर आनी चाहिए, एक प्रेम झलकना चाहिए। आप जिसे पत्र लिख रहे हैं उनके प्रति आदर झलकना चाहिए। और पत्र के वाक्य आपस में जुड़े होने चाहिए, यानी कि प्रत्येक पंक्ति आगे की पंक्ति से और अपने पीछे की पंक्ति से एक जुड़ाव हो, तारतम्यता हो। ऐसा नहीं कि एक पंक्ति में कोई और बात लिख रहे हैं और दूसरी पंक्ति में कोई और बात आप लिख रहे हैं, तो ऐसे पत्र को अच्छा नहीं माना जाएगा। एक प्रवाह हो, एक क्रम हो, तब पत्र बेहतर माना जाता है। तो ये महत्वपूर्ण बातें थी जो पत्र लिखते समय हमें ध्यान रखनी चाहिए। संक्षेप में अच्छे पत्र की विशेषताएं क्या-क्या हो सकती हैं, इसको भी मैं आपको बता दूं कि सबसे पहली जो विशेषता होगी वह भाषा की संक्षिप्तता, यानी कि संक्षेप में आप अपनी बात लिखें। क्रमबद्धता, यानी कि क्रम बना रहे, जुड़ाव हो बातचीत का आपस में जो आप लिख रहे हैं। आपकी भाषा सरल होनी चाहिए और प्रभावपूर्ण शैली, यानी कि आप उस सरल बात को, बात को अपनी बात को सरल भाषा में लिखें और प्रभावपूर्ण ढंग से लिखें, यानी कि जिसे आप लिख रहे हैं उसे पढ़कर उसके हृदय में एक अच्छा प्रभाव उत्पन्न हो, आपकी बातें अपीलिंग हो, आपकी बातें दिल को छू लेने वाली हो। और आपका पत्र उद्देश्यपूर्ण होना चाहिए, यानी कि किस हेतु आप लिख रहे हैं, किस कारण से आप पत्र लिख रहे हैं, यह उद्देश्य बिल्कुल पत्र पढ़ करके पढ़ने वाले को समझ में आ जाना चाहिए।
आइए अब बात कर लेते हैं पत्र के भेद के ऊपर। तो सामान्यतः पत्र के दो भेद या दो प्रकार होते हैं, औपचारिक यानी कि फॉर्मल लेटर्स और अनौपचारिक यानी कि इनफॉर्मल लेटर्स। जितने भी ऑफिशियल लेटर्स आते हैं, आप किसी भी कार्यालय को पत्र लिख रहे हैं तो कार्यालय से जुड़े हुए सारे पत्र जो हैं वो फॉर्मल लेटर्स के अंतर्गत आते हैं, जिन्हें हम आप फॉर्मल लेटर्स को आप तीन तरीकों में डिवाइड भी कर सकते हैं, प्रार्थना पत्र, शिकायत पत्र, निवेदन पत्र। आप अपने शिक्षक को, प्राचार्य को, अपने ज़िले के जिलाधिकारी को, राज्य के मुख्यमंत्री को, प्रधानमंत्री को, किसी ऑफिस के किसी प्रधान को, किसी संपादक को, ये जितने भी पत्र आप लिखेंगे ये सारे फॉर्मल लेटर्स आएंगे, औपचारिक पत्रों की श्रेणी में आएंगे। जबकि अनौपचारिक पत्र में निजी संबंध, जिनसे आपका व्यक्तिगत रिश्ता हो, वो आते हैं। अनौपचारिक पत्र हम उन लोगों को लिखते हैं जिनसे हमारा व्यक्तिगत संबंध होता है, जैसे माता पिता, दोस्त, रिश्तेदार इत्यादि इत्यादि। अनौपचारिक पत्र अपने परिवार के लोगों या सब सगे संबंधियों और मित्रों को लिखा जाता है और इस तरह के पत्र की विशेषता यह होती है कि यह पत्र लंबा हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है, क्योंकि इसमें व्यक्तिगत सुख दुख और मन की बात आप कर सकते हैं। आप अपना जो अपनी जो भी पर्सनल निजी फीलिंग्स हैं उसका जिक्र इस पत्र के माध्यम से आप कर सकते हैं। अगर अनौपचारिक पत्र के प्रकारों को अगर हम समझने की कोशिश करें तो इसमें निम्न प्रकार के पत्र आ सकते हैं। अगर आप किसी को बधाई पत्र लिखते हैं, शुभकामना संदेश देते हैं, आप किसी विशेष आयोजन के लिए उन्हें निमंत्रण पत्र भेजते हैं या कोई विशेष अवसर पर आप उन्हें पत्र लिखते हैं, जैसे कि आप परीक्षा में प्रथम आए या आपने कोई सफलता हासिल की तो आप अपने किसी करीबी को इस सफलता के बारे में लिखकर बताते हैं, तो ये सारे पत्र आपके संबंधों से जुड़े होते हैं। आप किसी को सांत्वना पत्र लिखते हैं, मान लीजिए आपके किसी सगे संबंधी को परीक्षा में थोड़े कम अंक आ गए और वो निराश है, तो आप उन्हें सांत्वना पत्र लिखते हैं, या किसी तरह की जानकारी देने के लिए कोई लिखा गया पत्र है, या किसी तरह आप कोई सलाह देना चाहते हैं अपने से जुड़े किसी भी व्यक्ति को, तो ये सारे जो पत्रों की श्रेणियां हैं, ये जो प्रकार हैं, ये सब अनौपचारिक पत्र के अंतर्गत आते हैं। आइए अब जान लेते हैं कि जब आप अनौपचारिक पत्र यानी कि व्यक्तिगत पत्र जब आप लिखते हैं तो आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे पहली बात है कि पता, सबसे ऊपर बाईं ओर पत्र भेजने वाले का पता होना चाहिए। अमूमन ये काम आप परीक्षा भवन में करते हैं तो आप बाईं ओर परीक्षा भवन भी लिख सकते हैं। आ, साथ ही साथ दिनांक, जिस दिन पत्र लिखा जा रहा हो वो तिथि या दिन देना महत्वपूर्ण है। तीसरा महत्वपूर्ण बिंदु है संबोधन, यानी कि पत्र प्राप्त करने वाले के संबंध के अनुसार आपका संबोधन होना चाहिए। अगर अगर आप किसी बड़े को, पिता को लिख रहे हैं, शिक्षक को लिख रहे हैं, तो आप आदरणीय या पूजनीय शब्द का इस्तेमाल कर सकते हैं। जबकि आप किसी छोटे को लिख रहे हैं तो आप प्रिय या स्नेही या प्यारे, इस तरह के शब्द का प्रयोग आप संबोधन के लिए कर सकते हैं। चौथा महत्वपूर्ण बिंदु है अभिवादन, यानी कि आप जिसको पत्र लिख रहे हैं उसके साथ आपके जो संबंध हैं उसके हिसाब से आप अभिवादन का प्रयोग करें। जैसे अगर बड़े के, बड़ों के लिए आप लिख रहे हैं तो सादर प्रणाम, चरण स्पर्श आप संबोधन प्रयोग कर सकते हैं। छोटे के लिए लिख रहे हैं तो आप चिरंजीवी रहो, शुभ आशीर्वाद या शुभ स्नेह या प्यार, इस तरह के संबोधन आप प्रयोग कर सकते हैं। पांचवा है पत्र की विषय वस्तु, यानी कि पत्र लेखक या प्राप्त करने वाले से जो कुछ भी कहना चाहता है, यानी कि जिसको आप पत्र लिख रहे हैं, जिसको पत्र मिलने वाला है, उससे आप जो कुछ भी कहना चाहते हैं उसकी विषय वस्तु आप लिखते हैं। और छठा है पत्र का समापन, यानी कि पत्र की समाप्ति आप जो संबंध है उस संबंध के हिसाब से आप करते हैं। जैसे कि तुम्हारा भाई, तुम्हारा दोस्त, आपका प्रिय इत्यादि, जो भी आपका उनसे संबंध है तो अपने लिए आप उस शब्द का प्रयोग करते हैं। तो ये आ, कुछ तत्व हैं, कुछ अवयव हैं अनौपचारिक पत्र लिखते समय जिनका ध्यान हमें रखना चाहिए। उदाहरण के लिए एक पत्र भी आपको दिखा रहा हूँ कि अगर परीक्षा में आपका मित्र प्रथम स्थान प्राप्त करता है तो उसके लिए आप बधाई पत्र कैसे लिखें। ऊपर परीक्षा भवन और आप कुछ भी वहाँ नीचे दे सकते हैं जो स्थान हो, फिर उस शहर का नाम और फिर दिनांक देते हैं। उसके बाद प्रिय मित्र सदा सुखी रहो या बहुत सारा प्यार, अपनी इच्छा अनुसार। अपना कुशल मंगल आप बता रहे हैं कि मैं कुशल हूँ और आशा करता हूँ कि आप भी कुशल होंगे। मुझे तो पहले ही विश्वास था कि प्रथम आओगे, इस परीक्षा के लिए तुम्हारे परिश्रम ने ही तुम्हें इस ऊंचाई तक पहुंचाया है। मुझे पूरी आशा थी कि तुम्हारा परिश्रम रंग लाएगा। तुमने प्रथम स्थान प्राप्त कर यह सिद्ध कर दिया कि इस दृढ़ संकल्प और कठिन परिश्रम से कुछ भी प्राप्त किया जा सकता है। मैं सदैव यह कामना करूंगा कि तुम्हें जीवन में हर परीक्षा में प्रथम स्थान का सौभाग्य मिले। तुम इसी तरह अपने परिवार और विद्यालय का गौरव बढ़ाते रहो और मेहनत करते रहो और सदा प्रसन्न रहो। तुम्हारा मित्र और नीचे अपना नाम। तो एक फॉर्मेट मैंने आपको एक इनफॉर्मल लेटर का दिया है यहाँ। इसके बाद आता है औपचारिक पत्र, जिसे हम फॉर्मल लेटर्स कहते हैं। आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि कार्यालय और ऑफिस से जुड़े हुए जो पत्र होते हैं, तो जिनसे कोई निजी संबंध नहीं होता उसे हम औपचारिक पत्र कहते हैं। जैसे कि आवेदन पत्र, व्यवसाय के लिए आप पत्र लिख रहे हैं, आप सफाई के लिए मुख्यमंत्री को या जिला के डीसी को पत्र लिख रहे हैं, स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए आप स्वास्थ्य मंत्री को पत्र लिख रहे हैं। तो ये सारे पत्र जो हैं औपचारिक पत्र आते हैं और इनके लिखने का तरीका है कि आप लिखते हैं कि सेवा में ना माननीय, आप जो कुछ भी हैं, माननीय आप मुख्यमंत्री महोदय या स्वास्थ्य मंत्री महोदय, कहाँ के मुख्यमंत्री हैं, कहाँ के स्वास्थ्य मंत्री, यहाँ कहाँ के डीसी हैं, उस स्थान का नाम और आप लिखते हैं नीचे में। उसके बाद आप विषय लिखते हैं कि किस विषय के लिए आप उन्हें पत्र लिख रहे हैं। जैसे कि मान लीजिए राज्य में बेहतर स्वास्थ्य सुविधा के लिए आप स्वास्थ्य मंत्री को लिख रहे हैं तो सेवा में माननीय स्वास्थ्य मंत्री, हिमाचल प्रदेश सरकार, हिमाचल प्रदेश, विषय मेरे गृह जिला, अपने ज़िले का नाम लिखेंगे, में बेहतर स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए निवेदन पत्र आप निवेदन करेंगे। उसके बाद आप बताएंगे कि महाशय मेरे गृह जिला में स्वास्थ्य की सुविधाएं अच्छी नहीं हैं, यहाँ आबादी अधिक है और उस लिहाज से यहाँ स्वास्थ्य सुविधाओं की बहुत कमी है। आप अपना नाम परिचय देंगे और बताएंगे कि मैं आपसे प्रार्थना करना चाहता हूँ कि जल्द से जल्द जनता के हित में और लोगों की असुविधाओं का ख्याल रखते हुए स्वास्थ्य सुविधाएं मुहैया कराने की आप कृपा करेंगे, अपना नाम पता इत्यादि इत्यादि। तो ये फॉर्मेट होते हैं इनफॉर्मल और फॉर्मल लेटर्स लिखने के। परीक्षा में इससे जुड़े हुए प्रश्न आते हैं और प्रश्न लेटर लिखने के लिए भी आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और जो भी संबंधित जानकारी है उसे आप हासिल कर पाए। आप इस जानकारी को बाकी लोगों के साथ भी शेयर करें और आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो अपनी टिप्पणी भी नीचे कमेंट में ज़रूर करें। धन्यवाद।